तो देखिए फिर से आपके पास फिज़िक्स से ही रिलेटेड क्वेश्चन है और ये आपका Wave front से रहेगा क्वेश्चन, Wave optics में से, है कि नहीं। तो आपके पास एक रे गिवन है, ठीक है, ये रे बिल्कुल सीधी चल रही है और डिफरेंट डिफरेंट मीडियम में से गुजर रही है, ठीक है। तो आपको ना ये Wave front आपको गिवन है पहले ही, ठीक है, तो आपको यही Wave front ड्रॉ करना है इस मीडियम में, इस मीडियम में, इस मीडियम में, तो किस तरीके से ड्रॉ करोगे, ठीक है। और आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे गिवन है। तो बस ये छोटा सा कॉन्सेप्ट ही पता होना चाहिए कि अगर डेंसर रेयर से डेंसर में जा रही है तो जो Wave front के बीच में जो गैप है ये ये ना छोटा होता जाता है, है कि नहीं। मतलब अगला वाला Wave front कुछ इस तरीके से बना सकते हो, आप देख सकते हैं गैप क्या हो चुका है, कम हो चुका है, है कि नहीं। और अगले वाले में और कम हो जाएगा, इस बात को समझ पाए हैं, ठीक है, अगले वाले में और कम हो जाएगा। तो यही आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए था कि जैसे जैसे डेंसर मीडियम में जाता जाएगा Wave front के बीच में जो गैप है वो छोटा होता जाएगा। अब इस बात को समझेंगे कैसे, देखिए यहाँ से यहाँ गया वेव तो कितना टाइम लिया, मान लीजिए वेव की जो स्पीड है वो v है और ये टाइम लिया टी टाइम में, ठीक है। तो इस पॉइंट से इस पॉइंट में आने के लिए कितना टाइम लिया इसने, इतना लिया, ठीक है। अब ये जो टाइम लिया है इसने इतना लिया, ठीक है। स्पीड कितना था, स्पीड कितना था बताओ, v था। लेकिन अगर हम इसको डेंसर मीडियम में ले जाते हैं तो स्पीड हो जाता है v बाई टू। सोचो ना, जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसके हिसाब से उतना गुना कम हो जाता है स्पीड, ठीक है। और मैं उतने ही टाइम में बात कर रहा हूँ कि उतने टाइम में कितना Wave front चला, मतलब आगे, तो वो कितना चलेगा, इसके रिलेशन में ये ज़्यादा होगा ना, दोबारा से ये ज़्यादा होगा कि ये ज़्यादा होगा, ये ज़्यादा होगा, तो ये गैप ज़्यादा होगा, ये गैप कम होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप चीज़ें रिलेट कर सकते हैं, ठीक। Thank you.